बिग बॉस के घर के अंदर जाकर सल्मान खान ने राखी सावन का बेट क्लीन किया ये ख़बर फिल्मेंडो निकल आपको सबसे पहले बताई थी और अब जो है क्यों सल्मान खान गुसा हुए दरसल इजास ने बताया कि सर वो निक्की को नहीं बनाना था बेट तो जस्पर कहते हैं कि क्यों चलो ठीक है मैं अंदर आता हूँ और वो मास्क बेहन कर अंदर गए और उन्होंने राखी सावन का बेट क्लीन किया जस्पर निक्की के जो बरताव है उसका जवाब दिया अली कहने लग गए कि भाई प्लीज आप रहने दीजिए आप मत कीज़े तो सल्मान कहते हैं क्यों नहीं करूप करता हूँ ना फिर उन्होंने राखी सावन का पूरा बेट क्लीन किया राखी कहते है कि नहीं नहीं सर आप रहने दीजिए मैं सच में कर लूँग फिर उन्होंने काई कि देखो हो टीक है ना ऐसा बैय जो मैंने किया है निक्की वेखा को हो और फिर उन्होंने कहा कि कोई काम झोटवा नहीं होता है निक्की तु एक बात तो होता है कि सल्मान खान ने निक्की को जवाब दे दिया जिहां जिस तरीके से वो कह रही थी हाला कि अजास कह रहे थे कि तुम्हें जो है वो उन्टचेबल थोड़े ना है और बाद में उसका मुद्दा बना कि अजास खान जो है नई चीज जो है इस जगणे में लाने की क्यों होंगी नई इसलिए मैंने उस शक्त का इस्तिमाल किया तो सल्मान कहते ठीक है तो मैं घर के अंदर आता हूं लास सीजन में भी वो गये थे उन्होंने सल्मान खान ने ट्वालेट क्लीन किया था बड़तन धोय थे घर के और अब जाके राखी सावन का बैड क्लीन किया तो अब यह देखना होगा कि सल्मान खान ने जब इतनी वड़ी सीख दिये घर वालों को तो इसका कितना असर पड़ता है